हेलो एवरीवन, Study Adda के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जीव विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि Railway के विभिन्न एग्जाम्स में आ चुके हैं। और ये जो हमारा सीरीज़ है ये आने वाले एग्जाम्स जैसे Railway के Technician, एएलपी और group d के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि Railway में रिपीटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक का बटन जरूर दबा दें, क्योंकि इससे हमें और इंकरेजमेंट मिलती है वीडियोस बनाने की। साथ ही इस वीडियो को शेयर जरूर करें और साथ ही हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है Study Adda का उससे ज्वाइन कर लें, क्योंकि हम जितने भी वीडियो बनाते हैं उसके पीडीएफ हम वहाँ प्रोवाइड कराते हैं, साथ में स्टडी रिलेटेड और भी पीडीएफ वहाँ आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो हमारा ऑप्शन है ए लार ग्रंथि, बी थायराइड ग्रंथि, सी यकृत ग्रंथि कि डी आमाशय। तो हमारा आंसर होगा सी यकृत ग्रंथि। और यकृत ग्रंथि के बारे में हम और जानकारी ले लेते हैं, जैसे कि यकृत का जो भार होता है ये शरीर का एक बटे पचास होता है और साथ में ये 1500 से 2000 ग्राम का वजन में होता है। यकृत जो है ग्लूकोज से बनने वाले ग्लाइकोजन का संग्रह करता है और यकृत भोजन में जो वसा और प्रोटीन होता है उसका संशोधन करने में मदद करता है। ये रक्त को थक्का बनने के लिए आवश्यक प्रोटीन का निर्माण करता है और साथ में भ्रूण अवस्था में रक्त जो निर्माण होता है वो यकृत में ही होता है और ब्लड से जो बिलीरुबिन होता है वो यकृत के द्वारा ही अलग किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है हमारा cerebrum, B thyroid, C cerebrum कि डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा ए सेरिब्रम। और सेरिब्रम और क्या क्या करता है? ये सेरिब्रम जो है वो चेतना वृद्धि स्मृति का केंद्र है और सेरिब्रम भावना, वाणी, हंसने और रोने पर भी नियंत्रण करता है। साथ में सर्दी, गर्मी, स्पर्श, प्रकाश से संबंधित अनुक्रियाओं को भी यहीं से प्रेरित होती हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर का तापक्रम कहाँ से नियंत्रित होता है? तो ऑप्शन है स्पाइनल कॉर्ड, सेरिब्रम, हाइपोथैलेमस की पिट्यूटरी। तो हमारा आंसर होगा सी हाइपोथैलेमस। और हाइपोथैलेमस से और क्या क्या होता है? इससे शरीर का तापमान नियंत्रित होता है, इससे प्यास नियंत्रित होता है, भूख और वजन इसी से नियंत्रित होता है, भावनाएं नियंत्रित होती है, नींद का चक्र होता है, सेक्स ड्राइव इसी से नियंत्रित होता है, प्रसव इसी से नियंत्रित होता है, रक्तचाप और हृदय गति इसी से नियंत्रित होता है और पाचन का रस उत्पन्न भी यहीं से होता है। अगला क्वेश्चन है, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन है कूटपाद, कोशिका मुंह, सीलिया की गुदा द्वार। तो आंसर होगा ए कूटपाद।
निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? तो ऑप्शन से A pepsin, B trypsin, C ptyalin या डी काइमोट्रिप्सिन। तो हमारा आंसर होगा सी टाइलिन। अगला क्वेश्चन, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वासन ग्रहण करता है तथा छोड़ता है वह है, तो ऑप्शन है श्वासन, श्वासोच्छ्वास, प्रश्वास या निश्वासन। तो हमारा आंसर क्या होगा? आंसर होगा श्वासोच्छ्वास। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्राय किसका उपयोग करती है? तो हमारे ऑप्शन से ए अमीनो अम्ल, बी ग्लूकोज, सी वसा अम्ल कि डी सुक्रोज। तो हमारा आंसर होगा बी ग्लूकोज। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? तो हमारे ऑप्शन है ए किण्वन, बी विसरण या डिफ्यूजन, सी दहन कि डी प्रकाश संश्लेषण। तो हमारा आंसर होगा बी विसरण या डिफ्यूजन। तो यहाँ पर हम डिफ्यूजन से रिलेटेड देख लेते हैं। डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है? तो डिफ्यूजन का मतलब होता है कि हाई कंसंट्रेशन से जब एटम लो कंसंट्रेशन में जाता है, जैसे कि यहाँ देख रहे हैं आप, तो इसी चीज़ को डिफ्यूजन कहते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। श्वासन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? तो हमारे ऑप्शन से ए विघटन, बी दहन, सी परिवर्तन कि डी संश्लेषण। तो हमारा आंसर होगा ए विघटन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। खाद्य पदार्थों में पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? तो हमारे ऑप्शन से A glucose, B starch, C sucrose की डी प्रोटीन। तो हमारा आंसर होगा सी सुक्रोज। अगला क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो ऑप्शन है ए नब्बे बटे साठ, बी एक सौ बीस बटे अस्सी, सी दो सौ बटे एक सौ तीस या डी एक सौ चालीस बटे एक सौ साठ। तो हमारा आंसर होगा बी एक सौ बीस बटे अस्सी। तो ये जो एक सौ बीस होता है इसको कहते हैं सिस्टोलिक और अस्सी को कहते हैं डायस्टोलिक। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली है, तो ऑप्शन से A pia mater, B mater, C dura mater या डी एरेक्नॉइड। तो हमारा आंसर होगा सी ड्यूरामीटर।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। तो ऑप्शन से ए ऑप्टिकल पाली, बी घ्राणेंद्रिय पाली, सी सेरिब्रम की डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा बी ध्यानेन्द्र पाली। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है। ऑप्शन है सेरिब्रम, हाइपोथैलेमस, सी सेरिब्रम के डी स्पाइनल कॉर्ड। तो हमारा आंसर होगा सी सेरिब्रम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित होती है। ऑप्शन से ए सेमोटॉक्सिन के कारण, बी ग्लूकागन के कारण, सी गैस्ट्रिन के कारण या डी इंसुलिन के कारण। तो हमारा आंसर होगा डी इंसुलिन के कारण। और इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज की थी फ्रेडरिक सैजर ने। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है ऑक्सीजन है। ऑप्शन ए वसा, बी कार्बोहाइड्रेट, सी एंजाइम की डी हार्मोन। तो ये है एंजाइम। और एंजाइम की खोज किसने की थी? कुहने ने। और एंजाइम क्या होता है? ये कैटलिस्ट का काम करता है शरीर। अगला क्वेश्चन है जैव पराक्रम के अंतर्गत कौन आता है? तो ऑप्शन से ए पोषण, बी उत्सर्जन, सी श्वासन की डी सभी। तो पोषण आता है, उत्सर्जन आता है, श्वासन भी आता है, इसलिए आंसर होगा डी सभी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। वायुमंडल में सामान्यतः CO2 पाया जाता है कितना? ऑप्शन से ए 78 परसेंट, बी 21 परसेंट, सी फोर परसेंट की डी 0.3 परसेंट। तो हमारा आंसर होगा 0.03 परसेंट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? ऑप्शन से ए हेलियोफाइट्स, बी थियोफाइट्स, सी सियोकाइट्स की डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा सी सियोकाइट्स। और हेलियोफाइट्स क्या होता है? ऐसे पौधे जो कि नमकीन पानी में उगते हैं। जो नमकीन पानी का मतलब क्या होता है? जिसमें नमक हो। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मनुष्य में मुख्यतः श्वासन अंग क्या है? तो ये तो आप लोग जानते हैं, ये सबको, इसके लिए कोई वो नहीं है, फेफड़ा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी श्वासन तंत्र से संबंधित है? तो ये टीबी और निमोनिया, इसलिए आंसर होगा बी और सी दोनों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? तो उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? ऑप्शन से ए हाइपोटेंशन, बी पक्षाघात, सी हाइपरटेंशन के डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा सी हाइपरटेंशन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे।
मछलियों में उत्सर्जित पदार्थ क्या है? तो ऑप्शन से ए एमिनो अम्ल, बी यूरिक अम्ल, सी यूरिया या डी अमोनिया। तो हमारा आंसर होगा डी अमोनिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकल जाता है? तो ऑप्शन से ए अवशोषण, बी वाष्पोत्सर्जन, सी उत्सर्जन के डी प्रकाश संश्लेषण। तो हमारा आंसर होगा बी वाष्पोत्सर्जन। और वाष्पोत्सर्जन क्या होता है? इसमें जो पौधा होता है उसके शरीर से बाहर निकल जाता है एक्स्ट्रा पानी, और इससे पेड़ पौधे मिट्टी से जिस जल का अवशोषण करते हैं उसको केवल थोड़ा सा ही अंश उनके शरीर में उपयोग हो पाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस प्रकाश संश्लेषण अंग कहते हैं? किसे प्रकाश संश्लेषण अंग कहते हैं? तो ऑप्शन से पत्ती, हरित लवक, स्टोमाटा की जड़। तो ये तो सब जानता है फोटोसिंथेसिस में पत्तियों का बहुत बड़ा। तो दोस्तों जीव विज्ञान का ये भाग एक कंप्लीट होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, इससे हमें इंकरेजमेंट मिलती है। और साथ में हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उसे ज्वाइन करें, क्योंकि इस वीडियो का पीडीएफ साथ में अन्य वीडियोस का भी पीडीएफ आपको वहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। और साथ में आपको और भी एग्ज़ाम रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएंगी, जिससे आप Railway के एग्ज़ाम आसानी से क्रैक कर सको। और हम इसी तरह आपको rrb के एग्ज़ाम तक रोज़ एक वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आप आसानी से एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सको। आपका दिन शुभ हो।